हलो आल, कई बार बेट पैरेट मुझे फोन करके रिक्वेस्ट करते है कि सर हमें हमारा डॉग किसी को देना है हम अभी उसे पाल नहीं सकते, हम उसको संभाल नहीं सकते जादा तर समय दोष दिया जाता है डॉग को ही जबकि असल में गलती होती है हमारे डॉग लेने के डीसिजन मेकिंग प्रोसेस की डॉग लेने का डीसिजन ये कोई जुवा नहीं है, वो कोई गैंबल नहीं है वो एक साइन्टिफिक, रिसर्च बेस प्रोसेस है जो कि हम फॉलो करते है नहीं और फिर समय आता है हमें हमारे डॉग के उपर गिव अपॉन करने की इसलिए पेट पैरेंट्स को एजुकेट करने के लिए आज से हम एक वीडियो सीरीज बनाने जा रहे है जिसका शुरुवात आज हम इस टॉपिक से करेंगे कि डॉग लेने का डिसीजन लेते समय क्या-क्या गलतिया होती है और उस गलतियों को हम कैसे अवॉइट कर सकते हैं चलिए शुरुवात करते हैं आज के टॉपिक की डॉग लेने का डिसीजन लेते समय हमसे सबसे बड़ी गलती यह हो जाते है कि हम बहुत impulse हो जाते हैं हम बहुत आवेश में आ जाते हैं हम बहुत जोश पुर्ण हो जाते है reason impulse होने का या जोश में आने का excite होने का कुछ भी हो सकता है बच्चों ने जीत की इसके लिए हो सकता है या किसी को हमें gift करना है इसके लिए हो सकता है या बहुत बार ऐसे होता है कि बच्चे जो है वो पढ़ाई के लिए या जॉब के लिए बाहर गाव रहते है तो उनके पैरेंट्स घर पे आके ले रहते है तो माबाब को एक companionship देने के लिए एक जोश पुर्ण excitement में dog purchase करने का decision किया जाता है या फिर कोई friend है वो recommend करता है So for example कभी कोई ऐसी security threat related situation ओकर हो जाती है तो कोई पहचान वाला होता है कोई दोस होता है वो हमें recommend करता है रहे या तो dog क्यों नहीं रख लेता security के लिए करने के लिए कही हमने पढ़ा रहता है या किसी से सुना रहता है कि dog को as a therapy के लिए use किया जाता है तो हम बीना सोचे समझे dog को उठा के लेके आते लेकिन ऐसी चीज़े नहीं होती है हर एक dog therapy dog नहीं रहता है हर एक dog protection के लिए नहीं रहता है हर एक dog companionship के लिए नहीं रहता है उसके बहुत सारे माइने हैं जो हमने consider करने जरूरी होते है बहुत बार ये होता है कि सबसे पहले हम ये पूछना ही खुद को भूल जाते है कि क्या सही में हमें पेट की जरूरत है या नहीं अगर answer हाँ है तो हमें dog ही as a pet चाहिए क्या हम उसे उतना समय दे सकते है या हम कोई दुसरा alternative जैसे cats है, birds है, fishes है जो इनसानों पे जादा depend नहीं रहते या उनको पालने के लिए जादा समय देने की जरूरत नहीं पढ़ती है जितना की dog को देने की जरूरत पढ़ती है क्या इसे pets हम ले सकते है फिर अगर आप dog लेने का ही decision करते है तो फिर क्या आपके पास उतनी sufficient जगह है आपका financial condition आपको allowed कर रहा है वो budgeting वगरा जो है वो allowed कर रहा है नहीं कर रहा है उसकी grooming requirements होती है उसको exercise की requirements होती है उसकी training की requirements होती है तो क्या हम ये सब चीज़े कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे accordingly आप decision ले सकते है कि आपको dog लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए हमसे दुसरी गलती होती है breed selection के समय जादा तर समय हम apparent looks को मद्दे नजर लगते हुए breed select करते है जैसे कि किसी को cute dog चाहिए तो वो furry dog लेगा या किसी को dangerous looks वाला dog चाहिए तो वो rot willers है या pit bull जैसे dogs जो है जो musculars है या जो दिखने में किसी को scary लगे वैसे dogs का selection होता है कभी-कभी social status के लिए भी dog breed select होती है जाधा तर exotic breeds जो होते हैं costlier breeds जो होते हैं तो उनको select किया जाता है क्योंकि वो महंगे है तो उसे मेरा social status बढ़ जाता है कभी-कभी breed selection ये self-esteem के लिए भी लिया जाता है जाएंट breeds जो होते हैं उनको जाधा तर उसका इस्तमाल किया जाता है अपना self-esteem बढ़ाने के लिए लेकिन ये सब ना करते हुए जब आप internet पे जाते हो और किसी breed के बारे में information लेते हो तो उसमें उसके सिर्फ looks नहीं रहते उसमें होती है कि वो उसकी history क्या है कौन से origin से है वो उसका breed का कौन सा वो group है तो working group है sporting है वो या वो terrier group में से आता है तो उसके अलग-अलग purpose है वो breed के उसके बारे में information आती है वो breed से related कोई health issues होते हैं जनिकल issues होते हैं breed related जैसे कि German shepherd जो है उस breed में थोड़ा सा hip dyslexia या elbow dyslexia के chances तोड़े जादा होते हैं या फिर उनके grooming requirements होती है जो breed की coats long है dense coat है उनको grooming requirements जादा होती है फिर temperament भी वहाँ पे लिखा रहता है कि एक particular breed का temperament की तरहका रहता है अलग-अलग temperaments के dogs होते हैं अलग-अलग purpose के लिए वो बनाए गए हैं वो उस breed की exercise requirement क्या है उस breed की space requirement क्या है उस breed की maintenance याने की उसका diet उसके vaccinations वगरा उसकी requirements क्या है ये सब information हम हमारे हिसाब से avoid करते हैं और सिफ वो डॉग में हम हमारा impression देखने की कोशिश करते हैं तिसरी कलती हमसे हो जाती है डॉग लेने की proper जगह को identify करने हैं जादातर ये decision कोई हमें मोबाइल पर किसी पपी का वीडियो या फोटो भेज देता है और वो देखके ही हम decision ले लेते हैं लेकिन मैं personally recommend करता हूँ कि अगर आप dog adopt करना चाते हो तो proper genuine dog shelters में जाकर ही आप adopt कर लीजे या आप dog purchase करना चाते हो तो genuine breeder के पास जाके ही आप dog को purchase कर लीजे भीर सवाल आता है कि हम कोई shelter genuine है या कोई breeder genuine है नहीं है ये कैसे जाने तो सबसे पहले आपके आसपरोस में या आपके जान पैचन में जो अलड़ी जो पेट parent है आप उनसे मिलिए उन्होंने कहां से पेट लिया उनका कैसा experience रहा उसके बारे में references ले लीजे उनका feedback ले लीजे उनका review ले लीजे वो shelter या वो breeder के बारे में या आपके vicinity में कोई veterinarians रहेंगे कोई dog trainers रहेंगे dog walkers रहेंगे dog groomers रहेंगे उनसे बात कर लीजे उनसे कोई references ले लीजे reference लेने के बाद उस shelter या उस ब्रीडर के फैसिलिटी को अपने विजिट करना बहुत जरूरी है आपने देखना जरूरी है कि वो शेल्टर में हाइजिन कीसे रखा जाता है या वो ब्रीडर की जो फैसिलिटी है वो कितनी नीट एंड क्लीन है वहाँ पे डॉक्स को किस तरह से ट्रीक्मेंट किया आथ जा रहा है यह वहाँपे जो शेल्टर के इनचाज रहेंगे जो अथोरीटी जरेंगी या ब्रीडर रहेंगा वहां के डॉक्त के साथ कैसे बरताव कर रहे हैं उनका कंउनिकेशन केसा है उससे आपको पता चल जाता है कि उनका एमोशनल एटाशमेंट किस लेवल पे ह उनके dogs के प्रति फिर आप दूसरी चीज़ कर सकते हो कि आप उनकी health screening के बारे में बात कर लीजे ज्यादा तर genuine dog shelter जो होते हैं वो regular check-ups कराते हैं उनका vaccinations कराते हैं या वो dogs को neuter कराते हैं उनको operate कराते हैं breeders जो होते हैं वो भी de-warming, vaccination इसका proper record रखते हैं तो वो record आप चेक कर सकते हो उसके बारे में दुसरी चीज़ आप ये कर सकते हो कि जो shelter चला रहे है या जो volunteer से महां के या जो breeder है उनको खुद को कितना knowledge है dogs के बारे में ताकि आप उनसे कुछ suggestions ले सके उनके experience का उनके expertise का आप कुछ फाइदा उठा सके जादा तर जो genuine shelter के volunteers रहते हैं या जो in charge रहते हैं या breeder जो रहता है वो आपको maximum समय देगा वो आपके maximum सवालों का जितना detail हो सके उतना detail में जवाब देनी की कोशिश करेगा इतना ही नहीं वो breeds के बारे में dogs के बारे में आपको extra information देगा वो सिफ आपके सवालों का जवाब नहीं देगा तो वो आपको कुछ सवाल पूछेंगे भी ताकि वो make sure कर सके कि उनके shelter का य पपी ऐसी नहीं आया तो पटापट दे दो भई और अपना काम निकाल दो फिर दूसरी चीज होती है कि उन्होंने पपी का environment कैसे दिया हुआ है वो पपी जो है shelter में या ब्रिडर में वो isolated है क्या या उनको socialization का opportunity मिल रहा है बाकी पपी के साथ बाकी dogs के साथ दूसरी चीज पर पीज होता है कि जो genuine shelters जो होते है या जो breeder जो होता है वह आपके सारे details लेते हैं और कम से कम 6 महिना वो आपको पपी देने के बाद कम से कम 6 महिना वह आपका follow up लेते है just to make sure कि आप पपी को सही तरीके से संभाल पा रहे हो या नहीं संभाल पा रहे हो जो genuine shelters रहते हैं या breeders रहते हैं वो government authority का उनको proper recognition रहता है वो register रहते हैं breeders जो है वो किसी kennel club का membership हो सकता है वहाँ पे registration हो सकता है animal welfare board of India के पास उनका registration होगा इंजो है या कोई के नहीं लेतों तो यह सब चीज़े अपने देखने बहुत ज़रूरी होती है personal visit करना वो अगर opportunity मिले तो वो puppy के parents को मिलना उनकी मदर को उनकी father को ताकि आपको approximately idea जाती है कि किस टाइब का temperament इस puppy का होगा तो थोड़ा सा आलस को दूर करके थोड़ा सा personal visit करके personally investigate करना बहुत ज़रूरी है rather than कोई आपको easily आपके घर पे पपी लाके दे रहा है जानने के लिए कि आपके पास सही पपी सही compatible पपी आ रहा है या नहीं आ रहा है हमारी अगली गलती हो जाती है कोई एक particular puppy या dog को select करते समय जादा तर समय हम puppy लेते समय या dog लेते समय जेंडर बायस हो जाते हैं आप देखोगे जादा तर pet parents जो है वो male dog को prefer करते है over a female dog personally मुझे पुछा जाए तो जादा कुछ फरक है नहीं जो nature ने बनाया फरक है बस वितना ही मामुली सा फरक है लेकिन फिर भी मोटा मोटे अगर कहा जाए तो male dog जो होते हैं उनकी body size comparatively bigger होती है male dog territorial थोड़े से जादा होते हैं लेकिन उसका दूसरा problem यह है कि वो indoor outdoor उनका territorial marking क करना शुरू कर देते हैं इंडियर अर्ली स्टेज जब वो आट नो मैने के हो जाते है फर्स टाइम टिरिट्योर मार्किंग करना सीख जाते है जेनिटिकल होता ही है तो घर के अंदर furniture है या कोई interior decoration के कोई items रहेंगे उनके उपर उनका urine spray कर देते है या गर के पीलर से कार स से उनके उपर वो यूरिन मार्किंग करते है लेकिन यह कोई बड़ा प्राब्लेम नहीं है अगर आपने सही तरीके से चुनिंग क्या address क्या इस इश्य को तो इस प्राब्लेम कें गेट रिजॉल्ट फिमेल डॉग्स की बात करें तो साल में दो बार उनको हीट साइकल आती है लेकिन like a male dog वो spray नहीं कर पाती तो वो spotting होता है उनका female dog जब हीट पे होती है तो बाकी male dogs को communicate करने के लिए उनको invitation देने के लिए she also do that's urination spotting जब आप वो के लिए या पही जाते हो तो वो होता है once again you can address this issue properly यह माना जाता है कि female dog जो होते है वो ज्याधा adoptive रहती है तो घर के अंदर कोई दूसरे अनिमल से तो वो जल्दी उनको अड़ाप कर लेती है एकसेट कर लेती है compare to male dogs male dogs थोड़े से territorial होने के वज़े से अपने territory दूसरे अनिमल के साथ शेयर करने के लिए फोड़ा सा उनको problem होता है लेकिन if you properly introduce your dog to your existing pets या उनको proper socialization करे आप proper training दे तो इस problem can get resolved दूसरा इसमें यह चीज़ आती है कि हम पपी या डॉक सिलेक करते हैं एक इमोशनल बायस की तरह सो क्या होता है ना कि जो पपी या डॉग एनर्जेटिक रहता है यह नो हैपी गोल लगी रहता है भग दोड करता रहता है वह हमें बहुत प्यारा लगता है वह हमें बहुत क्यूट लगता है हम उसकी तरफ जल्दी अट्रैक हो जाते इसरा बाल मेंने जमीन पर जमीन पर बंस्य थे लेखिए जैन निकिन जो एक ये भी बताता है कि मेरे अंदर कितनी वीजिकल इनरजी है क्या आपके पास उतना टाइम है वो फिजिकल एनरजी ड्रेनाओट करने के लिए इस नोट जस्ट आपवाट फिजिकल एनरजी इट्स बॉट मेंटल एनरजी अज वेल उसको बहुत सरी चीज़े एक्स्प्लोर करने रहती है तो क्या आप उतना टाइम दे सकते हो उसको मेंटल स्टिमूलेशन देन आपके लाइफस्टाइल में ज्यादा चेंज़ेश वह नहीं लाएगा आपकी पपी या एक्टिव पपी जो है वो खराब होता है लेकिन शायद अगर आपकी लाइफस्टाइल वैसी नहीं है आप जादा आउटिंग नहीं करते हो आपकी एनरजी वैसे नहीं है तो एक्टिव डौग विल विद पश्वी जैसे दूसरी चीज़ यह जाती है न कि हम पपी लेते समय कमपैटिबिटी टेक टेस्ट वो करते नहीं हम चेक नहीं करते कि यह इंडिविजिल पपी जो है वह हमारे फैमिली को कमपैटिबल है के नहीं पार एक्जंपल उसकी परसन को ना drive जाधा रहता है कोई चीज पाने की इच्छा जो होती है ना वो बहुत जाधा रहती है than normal dog वो food हो सकता है वो toy हो सकता है अगली गलती more than 95% लोग पपी लेने के decision के समय करते हैं और वो यह है कि वो यह consider ही नहीं करते कि dog के अलग-अलग life stages में अलग-अलग behavioral problems आ सकते हैं 0-6 months की age में puppy teething phase से चलता है तो उसकी वज़े से वो human body parts अलग-अलग चीज़ों को काटता है यूजुली इस behavior को aggression मानते है लेकिन ये aggression नहीं है नए दात आने की process में उसको gums को satisfaction मिलने के लिए वो अलग-अलग चीज़ों पे काटना शुरू कर देता है दूसरी चीज वो आसपास का जो जग है अपने आसपास की जो दुनिया है आसपास की जो वस्तुए है उसको explore करना चाता है जैसे आप कोई shopping करने जाते हो तो हातों से छूआ के देखते हो या आप शुन के किसी चीज को देखते हो या आप एक feel लेते हो वो चीज का वैसी ही dog के पास that एक option है जो वो समझ सकता है कि यह soft है वो surface hard है तो इस तरके से वो अपने around का जो जग है दुनिया जो है उसको explore करने की कोशिच करता रेता है दूसरी चीज होती है कि इसी age में out of excitement, play biting की तरफ puppies चले जाते हैं खेलते खेलते आचनक से वो आपको काटना शुरू कर देते हैं इस वरी नाच्रल बेहेवियर फॉर पपी सई गाइडंस, सई ट्रेनिंग की बदवलत आप इस बेहेवियर को जल से जल stop कर सकते हैं दूसरा जो एज आता है वो adolescent age याने के six months to two years का वो age group रहता है अब यह age में क्या होता है ना कि dog अपने boundaries को टेस्ट करता है puppyhood में आपने जो rules regulations उसके लिए set किये रहते हैं वो dog उसके beyond जानी की कोशिच करता है वो rules regulations तोडनी की कोशिच करता रहता है आपको सिफ उसे समय पे आपके training के उपर focus रखना है आपका जो बेस है उसको stick करना है और जो भी rules regulations आपने set किये वो आपको बार-बार reinforce करने रहते है इसी age के दवरान आप बोल सकते हो कि जैसे age बढ़ता है वैसे body energy बढ़ती है right so it's similar like a human baby human baby होता है जैसे जैसे वो grow होता रहता है वैसे वैसे उसकी energy बढ़ती रहती है और वो बढ़ती हुई energy को cope up करने के लिए हमें हमारी energy match करनी पढ़ती है जो थोड़ी से हमें दिक्कत वाली part आती है लेकिन ये बहुत ही natural है जैसे जैसे age बढ़ेगा ये age में particularly adolescence age में dog young होता रहता है तो उसको बहुत सरी चीज़े explore करनी रहती है उसको बहुत सरी चीज़े जाननी रहती है बहुत कुछ करना रहता है तो इस लाइक बदन में जान है और मन में बहुत कुछ करने की इच्छा है तो इस टाइप की वज़े से हमें थोड़ी सी दिक्कते आ सकती है सही मातरा से अगर हम exercise दे physical or mental stimulation दे तो ये problem को हम आसानी से deal कर सकते है बात में आ जाता है कि ये age group में because of hormonal changes reactivity बढ़ जाती है so जो पहले dog किसी dog के उपर भोगता नहीं था aggression नहीं दिखा था वो dog-to-dog aggression दिखाना शुरू करेगा या aggression towards any other animal दिखाना शुरू करेगा या because of hormonal changes या territorial behavior वो strangers के उपर reaction दिखाना शुरू करेगा so we need to address this issue by proper socialization focusing once again our training routes जो हमारा base training का वापिस उसको reinforce करना है वापिस उसको practice करने है रियल्स करना है जिसकी वज़े से आप ये behavioral issues को address कर सकते है फिर उसके बाद जो उसका age जो आता है हम बोल सकते हैं कि senior category का जो age होता है जो कि आता है 7 plus year का अब इसमें क्या होता है ना कि old age की वज़े से उनके अंदर cognitive dysfunction होता है cognitive dysfunction होने की वज़े से ये dog थोड़ा सा confused हो जाता है आप देखोगे कि वह बार बार एक ही जगह पे गोल गोल घूम रहा है पानी पीने जाएगा लेकिन पानी पिना पीए वापिस चला आएगा उसको क्या बोलते हैं उसको disorientation हो जाता है उसके sleeping pattern में changes आने शुरू हो जाते है because of old age ये सब चीज़ी होती है फिर old age में dog का tolerance level जो है वो कम हो जाता है तो वो rough handling पसंद नहीं करता है उसको बहुत प्यार से आराम से उसको हमें time देना पड़ता है बहुत प्यार से उसको handle करना पड़ता है फिर उसमें because of age factor once again house spoiling के भी accidents होते रहते हैं so we need to understand कि ये आपके training का failure नहीं है ये dog कोई purposefully कुछ कर नहीं रहा है now because he is now getting older and older उसमें फोड़े से उसके physics के उपर उसका control चूट रहा है उसके सोचने समझने के तरीके के उपर उसका control चूट रहा है I hope ये video आपको काफी helpful और informative लगा रहेगा इसके बारे में मैंने detail में चर्चा मेरी book crafting pause and tales में की है ये book amazon के उपर available है जिसकी link मैं इस video के description box में mention कर रहा हूं झांक्यू झांक्यू